बिल्कुल नहीं देना आरजेडी वाले को बिल्कुल
एकदम इस इस
नहीं नहीं
मौका नहीं देना।
एकदम नहीं देना।
नहीं नहीं हाँ
हाजीपुर से एकदम टिकट कट गया।
हाँ एकदम कटा हुआ है निश्चित।
हाँ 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 हाँ।
मतलब क्यों, कारण क्या है?
कारण है जो लूट पटक चोरी चंडाली मारपीट हमेशा करता है।
लूट पटा कि किसी की ऐसी दिन दिन दहाड़े किसी का
मतलब लगता है कि अगर आरजेडी की सरकार आ जाएगी तो गुंडागर्दी बढ़ जाएगी।
हाँ गुंडा कर चरम सीमा से आगे।
बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा माने बहु बेटी की
एकदम सिंपल से सिंपल सा है कि बीजेपी है तो चिराग है।
मोदी जी के नाम पर चिराग पासवान को वोट मिलेगा।
दोस्तों अभी हम हाजीपुर में हैं और ये गांव का नाम पकौली है और लोकसभा चुनाव है, 20 तारीख को वोटिंग है और मेरे साथ यहाँ पर कुछ काका है। ये गांव हालांकि राजपूतों का गांव है, बहुत राजपूत है यहाँ पे, तो यहाँ पे राजपूतों का जो विचार है वो जानेंगे। क्या भैया इधर आ जाइए, आइए आइए, क्या माहौल लग रहा है ये बताइए। यहाँ पे
बीजेपी का माहौल है यहाँ से।
बीजेपी का माहौल है। बीजेपी से कौन खड़े हैं जानते हैं?
चिराग पासवान।
चिराग पासवान खड़े हैं। अच्छा एक बात बताइए काका, चिराग पासवान यहाँ से खड़े हैं, ठीक है, पहले वो अ, जमुई से खड़े थे, जमुई छोड़ करके फिर हाजीपुर आ गए हैं, क्या लगता है वहाँ काम नहीं किए या फिर यहाँ पर आना चाहते थे?
देखिए माने हुआ क्या के काम से हम नहीं जानते हैं समझे ना।
नहीं।
हम लोग नरेंद्र मोदी के नाम पर हम चिराग पासवान को वोट देंगे।
अच्छा अच्छा
एनडीए रामविलास पासवान का क्षेत्र है, रामविलास पासवान यहाँ बहुत बड़ा काम किए हुए हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा,
यहाँ जीएम ऑफिस भी बनवाए, इंडस्ट्रियल भी, हमारे गांव में बहुत आदमी को नौकरी वोकरी भी दिए, बहुत तरह के माने अच्छा अच्छा।
रामविलास पासवान जी यहाँ पे काम किए लेकिन चिराग पासवान से मतलब नहीं है, बीजेपी मतलब मोदी जी के नाम पे वोट मिल रहा है।
हाँ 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 काम किए। हाँ हम हम मोदी जी के नाम पर हम लोग वोट देंगे, माने जो भी कैंडिडेट होगा, बाकी चिराग पासवान आ गए हैं इसीलिए मोदी जी के नाम पर वोट इनको पड़ेगा।
अच्छा एक बात बताइए, मोदी जी देश में कैसा काम किए हैं?
बढ़िया काम किया।
अभी क- कोरोना वैक्सीन लगा था, सुन रहे हैं लोग मरेंगे अब।
बैठा के अनाज खिला रहे हैं कोटा में।
हाँ, तो यहाँ पे अनाज उनाज मिलता है?
हाँ मिलता है।
अच्छा चिराग पासवान सही लग रहा है यहाँ पे,
नवयुवक में तो बढ़िया बढ़िया है।
उम्मीद है?
पढ़ल लिखल सब है।
अच्छा यहाँ पे यादव जी की भी संख्या बहुत है, यादव का वोट जा रहा है अ, शिवचंद्र राम को।
शिवचंद्र हाँ शिवचंद्र तो खैर वो माने ज़्यादा पढ़े लिखे जो है ना ऐसे वो वोट देंगे एनडीए को।
हाँ।
हाँ
अच्छा पढ़े लिखे लोग एनडीए को वोट देंगे,
मन पढ़ा लिखा जो है कुछ माने ज़्यादा कौम में जो बुद्धिजीवी है, बुद्धिजीवी आदमी है ना, से वो नरेंद्र मोदी जो पढ़ा जो जानकार है कि क्या है छवि है, वो नरेंद्र मोदी के नाम पर वोट देंगे।
लेकिन नरेंद्र मोदी को वोट देंगे पढ़े लिखे कह रहे हैं, तो पढ़े लिखे पढ़े लिखे लोग जब वैक्सीन लगवा रहे थे तो उनको समझ में नहीं आया कि भाई उसके अंदर है क्या? अभी कह रहे हैं हार्ट अटैक आ रहा है लोगों को, मर रहे हैं वैक्सीन से।
नहीं, नहीं ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ, हम भी तो सुने लगे वैक्सीन।
ये सब कांग्रेस कांग्रेसियों के द्वारा अफ़वाह फैलाया जा रहा है।
तो मोदी जी बढ़िया है, तो मोदी जी के
हाँ, एकदम बढ़िया। पूरा देश बढ़िया कह रहा है, पूरा विश्व बढ़िया कह रहा है।
अच्छा मोदी जी के मो- मतलब बीजेपी से अगर कोई भी खड़ा होता तो आप उन्हीं को वोट करते,
बिल्कुल, हम लोग नरेंद्र मोदी को देख रहे हैं।
नरेंद्र मोदी।
हाँ।
तो अभी चिराग पासवान ठीक लग रहे हैं?
एकदम बिल्कुल, बिहार का भविष्य है।
बढ़िया, बिहार का भविष्य, क्या लगता है मुख्यमंत्री बनेंगे आगे?
बिल्कुल। एकदम हम लोग बनाएँगे।
क्या बात है, या आप लोग राजपूत है ना?
जी, जी, जी।
चलिए बढ़िया है।
सब राजपूत है। भैया आप क्या बोलिएगा, मोदी जी के नाम पे वोट मिलेगा चिराग पासवान?
हाँ, मोदी जी के नाम पर चिराग पासवान को वोट मिलेगा।
नहीं तो कोई नहीं देता।
नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। पर्सनल छवि रामविलास पासवान के लेकर भी वोट मिलेगा।
पर्सनल छवि अच्छा है। अच्छा, पाँच साल में काम नहीं करेंगे चिराग पासवान तो फिर क्या कीजिएगा?
फिर कैंडिडेट बदल देंगे, तब क्या करेंगे?
बदल देंगे। बीजेपी को फिर भी वोट करिएगा।
हाँ, बीजेपी को करेंगे। <laughs>
मतलब बीजेपी क्या है, मतलब मुझे ये बताइए, बीजेपी काम नहीं,
नरेंद्र मोदी के नाम पर वोट पड़ेगा।
काम अच्छा कर रहा है।
हाँ, काम मोदी जी के नाम पर। हम्म।
हाँ भैया जी आप बताइए।
पहने हुए हम पर क्या कमेंट कीजिए।
अरे आप वार्ड हैं यहाँ के, वार्ड सदस्य जीते हुए हैं।
तो हाँ हाँ बीजेपी को मिलेगा।
अरे भाई RJD वाले को मौका दीजिए यहाँ पे।
मौका क्या, हम लोग शुरू से बीजेपी हैं, रहेंगे।
रहेंगे हमेशा, बीजेपी कैसा भी काम करे।
हाँ हाँ। कैसा क्या काम, अच्छे काम कर रहे हैं।
अच्छा एक चीज हमको बताइए, यहाँ पे चिराग पासवान घूमने आए हैं, प्रचार करने आए हैं?
नहीं, अभी तक तो नहीं आया है, लेकिन उनके छवि उनके पिताजी के अथी पर हम लोग वोट करेंगे।
अच्छा एक चीज हमको बताइए, जैसे
ये भी ये भी दस नंबर का वार्डे है, हम दो नंबर ही दस नंबर।
अच्छा ठीक है, आप इधर आ जाइए, आप लोग वार्ड है, इधर आ जाइए। अच्छा एक चीज हमको बताइए, जैसे कह रहे हैं काका कि यहाँ पे सब लोग पढ़े लिखे हैं, पढ़े लिखे लोग जो बीजेपी को वोट करते हैं, तो मुद्दा क्या है? मतलब चिराग पासवान कुछ मुद्दा लिए हैं कि भाई हम आपका यहाँ विकास करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, कुछ बोले हैं कि बस नाम पे चला जाएगा, मोदी के नाम पे
नहीं नहीं, चिराग पासवान का बहुत सारा काम यहाँ जो रामविलास पासवान का अधूरा काम है उसको चिराग जी के द्वारा पूरा किया जाए।
किया जाएगा?
बिल्कुल।
तो क्या क्या है मतलब कुछ तो?
जैसे मैं अभी सबसे पहले प्राथमिकता है कि अ, हमारे हाजीपुर में ये केंद्रीय विद्यालय था, रामविलास पासवान का then ही था जो खुला था, और लेकिन अभी वो पूरा एकदम बंद के स्थिति पे है।
अच्छा अच्छा,
तो सबसे पहला प्राथमिकता चिराग जी का वही है।
शांति मतलब है, मतलब क्या लग रहा है बीजेपी सरकार रहनी चाहिए?
बहुत बढ़िया शांति है एकदम हर हाल में। अगर बीजेपी अगर नहीं रही तो ये सनातन धर्म ही नहीं रहा। आज जो सनातन धर्म जो है, जो आज भगवा जो हर का एक अधिकार हो गया है चढ़ा पढ़ाने का और यूज जो करते हैं हम लोग, जो स्वतंत्र होके, यह स्वतंत्रता नहीं था पहले।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा ठीक है, बीजेपी बहुत काम की है, देश में बहुत तरक्की हुआ है, बहुत विकास हुआ है, मानते हैं, हम भी मानते हैं, लेकिन कुछ तो ऐसा काम होगा जो आप बीजेपी सपोर्टर होते हुए भी कहते होंगे कि भाई ये चीज नहीं होना चाहिए।
देखिए वो देखिए कहावत होता है कि हाथ का पांच उंगली होता है, पांचों उंगली कभी बराबर नहीं होता है। तो हम उसका अगर हम हर चीज़ पर तुलना करेंगे, हर पार्टी में होती है कमियां, लेकिन विकास की प्रगति पे कौन पार्टी लेके जा रहा है, हमारे देश को आगे कौन बढ़ा रहा है, प्रगति से विका विकसित से प्रगति, सॉरी विकासशील से प्रगतिशील के तरफ कौन ले, लेके जा रहा है, ये मेन होता है। जो आज हमारे प्रधानमंत्री बहुत हमारे देश में बने, लेकिन जो इनका एक मोदी जी का एक छवि और जो व्यक्तित्व जो इनका आ, सामने आया, पूरे देश के पटल पे उभर के आया है, जो कि आज के डेटों में उनको लोहा माना जा रहा है।
नहीं नहीं, बहुत अच्छा, नहीं बहुत अच्छा है, काम अच्छा कर रहे हैं। अभी अंधभक्ति मत कीजिएगा भैया,
नहीं नहीं, अंधभक्ति की बात नहीं है,
काम अच्छा हुआ है लेकिन कुछ तो कमी होगा ना।
कमी कुछ नहीं है, शिक्षा
नवयुवकों
कुछ नहीं है।
नहीं, कमी उनमें कुछ भी नहीं है एक तरह से।
नहीं है, है नवयुवकों के लिए है, जो कि पहले से पार्टी हमेशा होते आई है कि कांग्रेस थी तो नवयुवक के लिए जॉब था, बीजेपी का गवर्नमेंट आई तो नवयुवकों का जॉब, मतलब कि एक तरफ सरकारी एम्प्लॉयमेंट में कमी आई लेकिन स्किल एक तरफ बढ़ा है।
अच्छा, चिराग पासवान के बारे में क्या कहिएगा?
चिराग पासवान के विषय में मैं आपको विशेष क्या कहूँ, बस यही कहूँगा कि माननीय रामविलास पासवान जी का जो भी कुछ यहाँ का किया धरा है, मंत्री और सांसद बहुत बने, जो उन्होंने अपने कार्यकाल में जिस जिस मंत्रालय में गए वो उससे हर चीज़ हाजीपुर में खींच के लाए।
मतलब
आज अभी हम हमारे वर्तमान में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं नित्यानंद जी, लेकिन एक आध उपलब्धि हम गिने पार्टी में हमारे हैं, हम पार्टी के विरोधी की बात हम नहीं कर रहे हैं, हम पार्टी की ही बात करते हैं। हम हमेशा से आरएसएस रहे हैं, आरएसएस से बीजेपी को हम हम सपोर्ट करते आए हैं और करते रहेंगे।
अच्छा, हमको एक चीज बताइए, ठीक है चिराग पासवान जी यहाँ से खड़े हैं हाजीपुर से और लोगों का समर्थन भी बहुत है, लेकिन वो अपने नाम पे नहीं, वो अपने पिताजी के नाम और बीजेपी के नाम पे जीतेंगे,
बस जब सिंपल से सिंपल सा है कि बीजेपी है तो चिराग है।
एक बात कहें, नरेंद्र मोदी के नाम पर उनको जो है से भारी माने एकदम बहुत रिकॉर्ड मोड़ से जीत जाएंगे।
जीत जाएंगे नहीं, पूरा फुल सपोर्ट है।
हाँ, इसमें दो मत नहीं। हाँ, फुल सपोर्ट है हाजीपुर में।
हाजीपुर में बीजेपी को कोई नहीं काट सकता, नहीं
कोई नहीं, बीजेपी नहीं, चिराग पासवान को,
चिराग पासवान को। आप किस जाति से आते हैं?
राजपूत।
राजपूत जाति से आते हैं, तो मतलब चिराग पासवान का कुछ अच्छा लगता है कि बस बीजेपी से खड़े हैं इसीलिए हमको चाहिए?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
कुछ अच्छा है यहाँ पे आए प्रचार करने।
आपकी अदालत में देखे थे उनका कमिटमेंट, उसमें कमिटमेंट में जो भी उनसे क्वेश्चन किया गया परफेक्ट आंसर दिए, जिससे सब कोई सेटिस्फाइड हो जाए।
नहीं, सही बात है, पढ़े लिखे हैं, समझदार आदमी है और अपनी बातों पर अड़े रहते हैं, ये अच्छा लगता है, ठीक है, ये चीज अच्छी बात है।
मैं वो भी उस समय बोले, वो खुद बोले चिराग पासवान कि उनके, ए, उनके फुल फैमिली को आरजेडी ने गाली दिया, मतलब ये तेजस्वी ने।
हाँ, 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 जी,
इस चीज़ को देख करके ही तो सो बैड, क्या वही बात है और क्या,
ये तो लगता है RJD वाले को क्या मौका बिल्कुल नहीं देना,
सब अपना अपना लक है। वो तो
बिल्कुल नहीं देना आरजेडी वाले को, बिल्कुल मौका
एकदम इस,
नहीं नहीं
नहीं देना।
इस एकदम नहीं देना।
नहीं नहीं हाँ
हाजीपुर से एकदम टिकट कट गया,
हाँ एकदम कटा हुआ है निश्चित।
हाँ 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 हाँ।
मतलब क्यों, कारण क्या है?
कारण है जो लूट पटक, चोरी चंडाली, मारपीट हमेशा करता है।
लूट पटा कि किसी की दिन दिन दहाड़े किसी का
मतलब लगता है कि अगर आरजेडी की सरकार आ जाएगी तो गुंडागर्दी बढ़ जाएगी।
हाँ, गुंडा कर बहुत चरम सीमा से आगे, चरम सीमा से आगे।
बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा। माने बहू बेटी की
उसके बचाव के लिए हम लोग जो है कि भाई हर हाल में।
बहू बेटी की प्रतिष्ठा नहीं है यहाँ। हाँ यदि देखिए राबड़ी मुख्यमंत्री थी यहाँ तो रामसी चौक पर आप मैंने ठीक से नहीं चल सकते थे, नहीं थे।
मतलब बीजेपी की सरकार,
बहू बेटी किसी की बच्ची जा रही है उसको इतनी छीन लेना है।
मतलब हम लोग तो बहुत छोटे थे, मतलब डर किस चीज का था? यादव का था, यादव लोग का था, या फिर जो सरकार थी उसका?
अरे उनका गुंडा तत्व का।
यादव लोग तो वही थे, उसमें जितने भी काम कर रहे थे सब तो वही थे।
मतलब एकदम खुलेआम गुंडागर्दी,
उनके डेरा पर बजाते जाके देखिए टोटल
किसी को जाके मार देना, किसी को जाके छीन लेना।
जितना मारने छीनने वाला एक सौ डेढ़ सौ के रेंज में बैठा रहता है।
मतलब आप एक बात बताइए, सोचने वाली बात है कि ये जो जगह है हाजीपुर का है, ठीक है, और यहाँ पे दो ही अभी नाम आ रहा है, शिवचंद्र राम और चिराग पासवान, एक बीजेपी और एक आरजेडी से खड़े हैं। तो यहाँ पे या शिवचंद्र राम नहीं जीतेंगे कोई कोई हालत
कोई हाल में नहीं ये तीन लाख से ऊपर से जीत जाएंगे ये तीन, तीन, हाँ हाँ तीन।
नहीं, कोई हाल में नहीं जीतेंगे।
हाँ,
यहाँ पर जितने लोग हैं उनसे हाथ उठा करके पूछ लीजिए कि यहाँ से चिराग पासवान जीतेंगे या फिर शिवचंद्र राम, ये चीज़ का कंफर्म हो लीजिए।
तो ये तो याद, ये तो फिर राजपूत है ना, तो राजपूत तो फिर राजपूत तो फिर
आप अदर में भी उठा लीजिए।
अभी पासवान से पूछ रहे हैं तो पासवान बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं, चिराग पासवान को सपोर्ट कर रहे हैं, या ये राजपूत है तो राजपूत बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं, और जो यादव है वही सिर्फ आरजेडी को सपोर्ट कर रहा है।
आप, आप यादव में भी अगर जाते हैं, आप यादव में भी जाते हैं, एक ऐसा सेक्टर क्षेत्र है कि वहाँ भी, वहाँ भी जाते हैं, उसमें दो समीकरण है, वाई में भी दो समीकरण है, किसनौट और मजरौट।
यादव लेकिन टूटा है। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ
आप जाइए, आप दोनों पहलुओं को, दोनों पक्षों को आप लीजिए, आपको एकदम स्पष्ट सारे चीज क्लियर मिल जाएगा।
बिल्कुल सही बोले, एकदम टूटा है यादव, टूटा है,
नहीं, यादव टूटा है क्यों? जो एडुकेट माने एजुकेटेड है
वो,
पढ़ा लिखा हुआ
वो
वो
सब बीजेपी के।
वो बीजेपी को दे रहा है, माने पूरे सिस्टम को समझ रहा है, इसलिए।
समझ रहे हैं।
नहीं तो यादव में भी बहुत ज़्यादा है जो इधर है कुछ उधर है।
इधर उधर है।
हाँ
और मतलब जो ये आरजेडी को वोट कर रहे हैं उनको समझ नहीं है, पढ़े लिखे कम है,
हाँ हाँ, जो पढ़े लिखे।
उनको लग रहा है कि लालू यादव भगवान है।
लालू यादव को सीधा मानते कि भगवान है हमारे। एक बार जो फरमान जारी हुआ, फतवा जी देखते हैं मौलाना सब जो जारी करता है तो वो चीज़ सबको माने, उसी प्रकार से उनका है। एक बार कि हम फतवा जारी कर दिए, बताइए कि परिवारवाद की अगर बातें होती है, उठती है बार बार बार, ये दसवां फेल दसवां फेल, ये क्या है? आप अपनी पार्टी से हट के अलग क्या आप एजेंडा आपका रहता है? आप जब भी है तो अपने परिवार के लिए ही। बीजेपी का आपको हम गिनाइए कि परिवारवाद करता है।
बेचारा बोल रहा है। <laughs> नहीं देखिए फुल सपोर्ट है यहाँ पे। राजपूत राजपूत का जो वोट है वो चिराग पासवान को जाएगा, सपोर्ट बीजेपी को जाएगा। और ये लोग चाहते हैं कि बीजेपी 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 <laughs> की ही सरकार है सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी जी के कारण। तो बढ़िया है, 400 सीट आएगा है ना?
एकदम फिक्स है, 400 सीट उसका फिक्स है। चार हाँ
और वैक्सीन लगवाए थे जी? वैक्सीन लगवाए थे को, कोरोना का?
हाँ हाँ,
तो डर तो नहीं रहे ना? हार्ट अटैक आ जाएगा, मर वर जाएंगे।
कोई डर नहीं, कोई डर नहीं है।
अफवाह है, ये सब अफवाह है। ये कांग्रेस का एक सोचा समझा, इसको लेबोरेटरी में इसको पास किया गया है। कुछ चैनलें और कुछ मीडिया जो इसको बना के दिखा रहे हैं, इसकी गहराई में जाके देखिए, परसेंटेज पाँच से दस लाख में एक आध परसेंट यह मैटर निकलता है दस लाख में। और यह जो क्लोथिंग का जो सिस्टम है, अगर उसके सिस्टम नर्वस सिस्टम में अगर जाया जाता है मेडिकल की भाषा में, तो उसको कहीं ना कहीं से कोई ना कोई जर्म्स जरूर उत्पन्न रहते हैं।
ठीक है, चलिए आप लोग बीजेपी
वैक्सीन के कारण नहीं हुआ है और कोविशील्ड के कारण, कोविड वैक्सीन के कारण नहीं आया है।
यहाँ से मैम सीधा समझ लीजिए, यहाँ से हंड्रेड टेन परसेंट बीजेपी का सपोर्ट है।
हाँ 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 सपोर्ट जाएगा। ठीक है, सपोर्ट करते एक आध सवाल और कर देते, ठीक है, ऐसा नहीं है, अच्छा काम किए हैं, लेकिन आप लोग बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं। केजरी केजरीवाल के साथ बीजेपी अच्छा काम किया है,
नहीं नहीं,
अभी बताइए क्यों?
अब उस उस मामले में जो
अब वो मामले में नहीं बोल सकते हम,
नहीं बोल सकते क्योंकि बीजेपी को सपोर्ट करते हैं।
बस इसीलिए।
नहीं, बात यहाँ सपोर्ट की भी नहीं है कि हम उस विषय में नहीं बोल सकते हैं, लेकिन वह जो मामला है वह मामला अपने आप में एक तरफ हम अन्ना हजारे के साथ दिखा देंगे, देखिए चोरों की सरकार है, अगर कुर्सी पे बैठेगा तो चोर बन जाएगा, तो, तो खुद कुर्सी पे बैठ के घोटाला तो हुआ है, चूहा तो दारू पिया है।
लेकिन लेकिन पार्टी सिर्फ दूसरे पार्टी के लोग थोड़ी ना घोटाला करते, बीजेपी वाले भी तो करते होंगे ना।
वो वो विषय थे, उसको कहीं से कोई स्कैम निकाले, विपक्ष है।
बृजभूषण के साथ जो भी हुआ, मतलब वो उनके साथ तो कुछ, उनको तो टिकट मिला उनके बेटे को, फिर वो तो दिया गया टिकट, कुछ भी कर ले भाई बीजेपी वाले तो साफ ही हैं। ठीक है, ठीक है, सपोर्ट है, लेकिन कुछ तो कुछ है गड़बड़। हालांकि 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 कोई बात नहीं, लेकिन चलो भाई देश में विकास हुआ है, काम हुआ है, जनता खुश है, जनता सुरक्षित है, ये चीज है, अच्छी बात है।
गाड़ी का नंबर नहीं आना चाहिए, गाड़ी हमारे नाम से है, हाँ, प्रशासन का गाड़ी है।